और यदि उसमें कोई प्रॉब्लम है, जहां आपको प्रॉब्लम आती है तो वो भी आप मुझे मेंशन कर सकते हैं, उसको ठीक कर लेंगे। देखें, ये जो क्लास है ये रेगुलर शाम को चार बजे स्टार्ट होगी और इस शाम की चार बजे की क्लास में हम यहाँ पर आपको क्या पढ़ाएंगे, क्या बताने जा रहे हैं। तो MPPSC PT 2022 के लिए जो नोटिफिकेशन निकला है इसमें यूनिट नंबर सेकंड जो है ये कंप्लीट कराएंगे। ये जो यूनिट नंबर सेकंड है ये हमारे क्लास में जो पढ़ाई जाएगी यही लाइव स्ट्रीम होगी, तो ये बिल्कुल फ्री होगी सभी के लिए और इसको पूरा का पूरा कवर करेंगे ए से लेके जेड तक। इस यूनिट नंबर टू में सिलेबस क्या है MPPSC PT के लिए, उस सिलेबस पर एक सरसरी नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पर भारत का इतिहास जो कि तीन भागों में बटा हुआ रहता है। पहला है प्राचीन भारतीय इतिहास, प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, घटनाएं, उनकी प्रशासनिक, सामाजिक, आर्थिक व्यवस्थाएं। उसके बाद 19वीं 20वीं शताब्दी में सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलन, स्वतंत्रता संघर्ष, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, स्वतंत्रता के पश्चात भारत का एकीकरण एवं पुनर्गठन। ये सारे के सारे जो टॉपिक हैं ये रखे गए हैं किसमें, इस यूनिट नंबर सेकंड में। पीटी का जो सिलेबस है दस यूनिट में डिवाइड किया गया है, GS पेपर वन का, वहां से ये कवर हो जाएगा। तो अब हम प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास वहां से शुरू करेंगे और धीरे धीरे लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। ये जो लेक्चर है ये आपको न सिर्फ MPPSC में काम आएगा, यदि आप पटवारी का एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पर भी इक्वली आपको हेल्प करेगा। यदि आप सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी यही कवर करेगा। अभी वन रक्षक और असिस्टेंट ग्रेड के भी जो एग्जाम है जिसमें GS का जो पार्ट रहता है तो वो सारा का सारा जितना भी हिस्ट्री अगर पूछेंगे तो इस लेक्चर से आप उतने ही इक्वली बेनिफिट उठा सकते हो। अब आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि इसके लिए यदि आप सेल्फ तैयार करते हैं या यदि आप स्टडी मटेरियल चाहते हैं तो कहाँ से कर सकते हैं। यदि आप एनसीईआरटी की किताब पढ़ते हैं, एनसीईआरटी से हिस्ट्री तैयार करते हैं, तो वहाँ से ऑलमोस्ट 90% जो भारतीय इतिहास है, प्राचीन कालीन, मध्यकालीन और आधुनिक, ये कवर हो जाता है। एनसीईआरटी को के अलावा आप कहाँ से पढ़ सकते हो, तो इसके लिए यूनिक गाइड जो निकलती है, चाहे वो इलाहाबाद से निकले, चाहे वो मैग्रो हिल की हो, किसी भी पब्लिकेशन की हो, जिसमें सारे GS के टॉपिक होते हैं, उसमें भी आपको ये बहुत अच्छे लेवल की हिस्ट्री मिल जाती है। कोशिश करो थोड़ा सा डीपली पढ़ो, वन लाइन फैक्ट के रूप में पढ़ोगे तो इसमें लक होता है कि हो सकता है आपने जितने फैक्ट पढ़े हैं उसने ही क्वेश्चन आ जाए, आप सही कर बैठे हैं, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चनों में गलतियां हो सकती हैं।
आज का जो टॉपिक है, आज मैं कहाँ से शुरू करूँगा, तो भारतीय इतिहास से संबंधित जो प्रमुख युद्ध लड़े गए उनको हम कवर करेंगे इस लेक्चर में। वो प्राचीन कालीन से लेकर के मध्यकाल और आधुनिक भारत के समय तक के प्रमुख युद्ध हैं। उन युद्ध से कोई प्रश्न आने की संभावना होती है तो युद्ध कब हुआ था, किसके बीच में हुआ था, परिणाम क्या हुआ, ऐसे बहुत से युद्ध हैं। लेकिन वे युद्ध जिनका कोई विशेष महत्व रहा, जिनकी वजह से कोई परिवर्तन आया राजनीतिक व्यवस्था में, सांस्कृतिक व्यवस्था में, उनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो ऐसे ही कुछ युद्धों को लेकर के यहाँ आपके सामने इसमें बता दिया जाता है। तो सबसे पहले जो हम एंशिएंट हिस्ट्री यानी प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास का जो युद्ध है उसकी बात करते हैं। पहला युद्ध है जैसे हिडेप्सस का युद्ध कहते हैं या इसे कर्री के युद्ध के नाम से भी जानते हैं। ये जो युद्ध है इसका ईयर क्या है, तो यह युद्ध जो हुआ था 326 ईसा पूर्व में, इसे बिफोर क्राइस्ट भी लिखते हैं, बीसी भी लिखते हैं। इतिहास में जो घटनाक्रम है उसे ऐसा माना गया है कि ईसा मसीह का जो जन्म है उसको आधार मानते हुए यदि उनके जन्म से पूर्व की घटना है तो ईसा पूर्व कहलाती है, यदि उनके जन्म से बाद की घटना है तो वह ईसवी कहलाती है, उसको हम एडी के नाम से जानते हैं। तो ये ईसा पूर्व यानी अभी 2023, तो 2023 साल तो पीछे चलो और उसके बाद 326 ईसा पूर्व यानी 326 साल और जोड़ दो, इतनी इतनी पुरानी ये घटना है। तो ये झेलम नदी के किनारे हुआ था, इसे झेलम का या कर्री का युद्ध भी कहते हैं। इस युद्ध में किस किस ने पार्टिसिपेट किया था, तो यहाँ पर आता है मैसिडोनिया का शासक सिकंदर। मैसिडोनिया का शासक जो था फिलिप द्वितीय था। तो फिलिप द्वितीय जो थे वो किसके, सिकंदर के पिता थे। तो सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था और इसके साथ युद्ध किसने लड़ा था, तो राजा पौरुष ने। तो यहाँ पर दूसरी जो अपोजिशन है वो राजा पौरुष हो जाएंगे, ठीक है। अब इस युद्ध में जो रिजल्ट निकला वो ये कि सिकंदर इसमें विजय हुआ था और पौरुष की पराजय हुई थी। अब यहाँ ये भी याद रखने वाला पॉइंट हो जाता है कि पौरुष की जो पराजय थी उसके पीछे कारण क्या थे। तो पौरुष की पराजय का प्रमुख कारण थे हाथी, यानी भारत में जो राजा थे प्राचीन काल से उनकी सेना में, आर्मी में हाथियों का दल भी हुआ करता था। जबकि ये जो सिकंदर था उसकी सेना में, उसकी आर्मी में हाथियों का दल ना होकर के तेज गति से दौड़ने वाले दौड़ने वाले घोड़े होते थे, घुड़सवार। अब घुड़सवार की सेना थी, प्लस उन्होंने तीर कमान से आक्रमण किया, हाथियों को टारगेट किया तो हाथी विचलित हो गए और जो राजा पौरुष की विशाल सेना थी उस विशाल सेना के ऊपर ही उन्होंने दौड़ लगा दी। ये इनकी पराजय का प्रमुख कारण था।
और सिकंदर की विजय के पीछे कारण हम क्या बोलेंगे? पौरुष की पराजय तो इससे जोड़ देते हैं, सिकंदर की विजय का कारण उसके तीव्र गति से चलने वाले घुड़सवार थे, यानी सुसंगठित घुड़सवारों की सेना थी। आगे चल करके यहाँ पर ऐसा बताया जाता है कि सिकंदर और राजा पौरुष के बीच में मित्रता हो गई थी, तो उसने उसे उसका पूरा राज्य वापस भी लौटा दिया था। सिकंदर आगे बढ़ना चाहता था, मैसीडोनिया से ये चल कर के आया और काफ़ी लंबे समय तक ये युद्ध लड़ता रहा। ईरान के जो हखामानी वंश उनका शासक था, उसे पूरी तरीके से कोलैप्स किया। आगे बढ़ते बढ़ते जब और आगे जाना चाहता है तो लंबे एक यात्रा के कारण उसके जो सैनिक थे वो हताश हो गए थे और उन्होंने विद्रोह कर दिया कि हम आगे नहीं बढ़ेंगे। तब उसे वापस लौटना पड़ा। अब इस युद्ध का इम्पैक्ट ये पड़ता है कि एक तरफ भारतीय सभ्यता संस्कृति जो है, दूसरी तरफ यूनानी सभ्यता और संस्कृति है, वो एक दूसरे के संपर्क में आती हैं। हम कुछ चीज़ें उनसे सीख लेते हैं, वो कुछ चीज़ें हमसे सीख लेते हैं। वो प्रभाव क्या होता है, वो कौन-कौन सी चीज़ें उन्होंने सीखी थी, ये बन जाता है मुख्य परीक्षा का क्वेश्चन। तो पीटी में यानी ऑब्जेक्टिव के लिए हमारा इतने से काम चल जाएगा। तो पहला युद्ध जो है 326 ईसा पूर्व सिकंदर और राजा पौरुष के बीच लड़ा गया। विजय इसमें सिकंदर की हुई और पौरुष इसमें पराजित हुआ। कारण क्या था वो। अब एंशिएंट भारत का ही दूसरा महत्वपूर्ण युद्ध है जिसे हम कलिंग युद्ध या कलिंग वार के नाम से जानते हैं। बहुत सारे लोगों को पहले से पता होगा कि यह किस किस के बीच में, तो मौर्य शासक महान सम्राट अशोक और कलिंग के बीच में युद्ध हुआ था। ईयर याद रख लेंगे 261 ईसा पूर्व में, यानी 261 बीसी में। कलिंग कहाँ पर आता है, तो आज के समय जो ओडिशा वाला जो रीजन है उससे संबंधित ये होता है। ये माना जाता है कि इस कलिंग पर जब अशोक ने आक्रमण किया था तो वहाँ कोई शासक नहीं था, कोई बालक वह वहाँ का प्रमुख था, उसकी माँ शासन करती थी। तो अधिकांश इतिहासकारों का मानना है कि शासक विहीन राज्य पर अशोक ने आक्रमण किया था। आक्रमण क्यों किया था इसके पीछे भी यदि कोई बात करे तो दो तीन कारण इतिहासकार बताते हैं। पहला ये बताते हैं कि यहाँ पर जो नागा जाति थे उन्होंने अशोक के खजाने को लूट लिया था, उसका बदला लेना था। तीसरा ये, दूसरा ये बताते हैं कि अशोक अपने साम्राज्य को पूर्वी तट पर बढ़ाना चाहता था, पूर्व के समुद्र तट पर अपना अधिकार जमाना चाहता था, ये भी इसके पीछे कारण है। तो ऐसे अलग-अलग कारण हैं। ऑब्जेक्टिव में इन कारणों के पूछने की संभावना जो है वो जीरो हो जाती है, तो इसलिए हम उन कारणों में नहीं पढ़ते हैं। परिणाम क्या हुआ? परिणाम ये हुआ कि सम्राट अशोक इस युद्ध में विजयी होता है, लेकिन इस युद्ध में बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु हुई। तो इस मृत्यु के कारण यानी भीषण नरसंहार के कारण कहा जाता है कि सम्राट अशोक ने भविष्य में कभी भी युद्ध न लड़ने की शपथ ले ली।
तो पहले जो अशोक उसका एक भैरी घोष यानी युद्ध करना इसको अपनाता था, यहाँ पर फिर वह बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर के धम्म घोष को अपनाने लगता है। तो ये कलिंग के युद्ध, इसमें ईयर महत्वपूर्ण हो जाता है और शासक कौन था ये तो सभी को याद हो ही जाता है। तो दो प्रमुख युद्ध हो गए जो प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास से संबंधित हैं। इसके बाद अशोक ने कभी हथियार नहीं उठाए, ये तो इतिहासकार इस बात से मना करते हैं क्योंकि अशोक ने इस युद्ध के बाद भी करों की वसूली करने के लिए काफ़ी ताकत का, बल का प्रयोग किया था। तीसरे युद्ध पर चलते हैं जिसका नाम है सिंध का युद्ध। अब ये सिंध का युद्ध जो है एक सौ सतासी ईसा पूर्व से लेकर 75 ईसा पूर्व के बीच में, ईसा पूर्व को हम बीसी से रिप्रेजेंट करेंगे, तो ये कितने साल लड़ा गया? एक सौ सतासी से 75 की अगर हम बात करते हैं, लगभग 112 वर्षों तक ये युद्ध लड़ा गया। 112 वर्ष तक एक ही राजा तो युद्ध नहीं लड़ सका होगा, ठीक है। हाँ, तो इसमें क्या होता है कि पीढ़ी दर पीढ़ी ये युद्ध चलता रहता है और कंटिन्यूअस भी नहीं लड़ा गया। हाँ, मोर्चे थे, जब अवसर मिलता था वैसे लड़ाइयाँ होती रहती थी। तो यह जो युद्ध है ये स्टार्ट हुआ था पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में। पुष्यमित्र शुंग को आप याद करेंगे, यह वह व्यक्ति है जिसने प्राचीन कालीन भारतीय इतिहास में दो अश्वमेध यज्ञों का आयोजन किया था। और अश्वमेध यज्ञ ये राजा के शक्ति के प्रदर्शन के लिए किए जाते थे। जैसे रामायण में भगवान श्री राम ने भी किया था, इसमें घोड़ा छोड़ दिया जाता है, वो जिस दिशा में जाना चाहता है जाने देंगे, यदि किसी को आपत्ति है तो उसको रोकते हैं, तो फिर युद्ध होता था, अन्यथा वह भूमि किसकी मानी जाती थी जिसने यह युद्ध किया, जिसने यह यज्ञ किया हुआ है। तो पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में यह युद्ध प्रारंभ होता है। इस युद्ध का संबंध किस किस से है? तो एक तो भारतीय शासक शुंगवंशीय पुष्यमित्र शुंग हो गए, और दूसरी तरफ यहाँ पर यूनानी जो बैक्टीरिया से संबंधित थे, डेमेट्रियस के नेतृत्व में आक्रमण किया था। पुष्यमित्र शुंग तो इनको पराजित नहीं कर सके, लेकिन उनकी आने वाली जो जनरेशन है उसी में वसुमित्र का नाम आएगा। तो वसुमित्र ने इन यूनानियों को पूरी तरह से पराजित किया था। तो महत्वपूर्ण पॉइंट हो जाता है कि ऐसा युद्ध जो काफ़ी लंबे समय तक, मोर देन हंड्रेड ईयर यानी 112 वर्ष तक लड़ा गया, वो यही युद्ध है। आगे यदि आप अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, और टेलीग्राम जो चैनल है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पर भी आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। वहाँ पर हम कुछ पीडीएफ आपको समय-समय पर देते रहते हैं, तो वो भी आप ले सकते हो।
तीन युद्ध हो गए, चौथा महत्वपूर्ण युद्ध आता है हूणों का आक्रमण। हूण, हूर जिन्हें हम कहते हैं, तो इनके बारे में भी याद करना है। हूण कौन थे? तो ये वर्बर जाति थी, असभ्य जाति थी, जो कि पश्चिमोत्तर चीन से संबंधित मानी जाती है। अब इनकी एक जो शाखा थी, उस शाखा का लीडर था, नाम था उसका अटीला हूण। तो उसके नेतृत्व में ये यूरोप की ओर प्रस्थान कर गए और पूरा का पूरा उन्होंने रोमन साम्राज्य जो था नष्ट कर दिया, तहस नहस कर दिया। और दूसरी जो शाखा थी वो अफगानिस्तान के रास्ते भारत में आती है। यदि हम भारत की जियोग्राफी देखते हैं तो भारत में जो नॉर्थ, ये उत्तर में तो विशाल हिमालय प्राकृतिक रूप से एक दीवार, एक सुरक्षा का काम करता है, और दक्षिण में जो है वो इंडियन ओशन, हिंद महासागर है, वो भी हमें सुरक्षा प्रदान करता है। तो भारत में जब भी विदेशी आक्रांता आए, उनके आने का जो रास्ता है वो अफगानिस्तान से होते हुए वो एंटर करते हैं। तो अफगानिस्तान पर इन्होंने अधिकार करने के बाद फिर भारत पर आक्रमण करते हैं। 455 ईस्वी से लेकर चार सौ सड़सठ ईस्वी तक, अब हम बीसी को छोड़कर एडी में आ गए, बारह वर्षों तक लगभग इनका यहाँ पर संघर्ष चला। और इन हूणों को पराजित करने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी, वह नाम जरूर आप याद कर लेंगे, उसका नाम है स्कंदगुप्त। इन्होंने हूणों को पूर्णतः पराजित किया। हूणों की पराजय में जो महत्वपूर्ण व्यक्ति है वो एक व्यक्ति है, सेनापति था जिसका नाम है यशोधर्मा। तो यशोधर्मा नामक सेनापति की महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। ये चौथा युद्ध हो जाता है एंशिएंट हिस्ट्री से संबंधित। नेक्स्ट अगले पर चलते हैं। अगला है राबर का युद्ध। ये भी पूछे जाने की संभावना है। राबर का युद्ध जो है राबर नामक स्थान पर लड़ा गया। ये दो युद्ध हैं, पहला 711 ईस्वी में होता है और दूसरा 712 ईस्वी में होता है। ये क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसमें आक्रमण किया था मोहम्मद बिन कासिम ने। ये जो मोहम्मद बिन कासिम है पहली बार आक्रमण करता है, पराजित हो जाता है, लेकिन दूसरी बार जब 712 ईस्वी में आक्रमण करता है तो इसे सफलता प्राप्त होती है। और यहाँ पर ब्राह्मण शासक हिंदू राजा था दाहिर, उसको इसने पराजित किया था और उसके फोरहेड पर, माथे पर दास शब्द लोहे की गर्म सलाख से खुदवा दिया था, जिससे शर्मिंदा होकर उसने आत्मदाह कर लिया था। इस युद्ध के महत्वपूर्ण होने के पीछे कारण ये है कि यदि आपसे पूछा जाता है कि भारत पर पहला इस्लामी आक्रमण कब हुआ था, तो पहला इस्लामी आक्रमण यही है, इसके पहले इस्लामी आक्रमण नहीं है। भारत पर पहला विदेशी आक्रमण ईरान के शासक दारा ने किया था, जिसे डेरियस प्रथम भी हम बोलते हैं, लेकिन पहला इस्लामी बोलें या पहला अरेबिक वो यही युद्ध के रूप में जाना जाता है। तो फिर से इसका महत्वपूर्ण इतिहास में ये इम्पोर्टेंट है, याद कर लेंगे। नेक्स्ट अगले युद्ध पर चलते हैं, महमूद गजनवी के आक्रमण। महमूद गजनवी के जो आक्रमण है, महमूद गजनवी कौन था? तो ये तुर्क आक्रमणकारी माना जाता है, ठीक है। ये गजनी से भारत आया था। गजनी एक जगह है, स्थान है, वहां से भारत आया था। इसको लेकर के इतिहासकारों में एकमत नहीं है, उनमें अनेकता मिलती है। एक इतिहासकार हैं जिनका नाम है इलियट इरविन, वो कहते हैं कि इसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। इसका नाम लेकर के हम लोगों को मोटिवेट भी किया जाता है। जब कभी हम असफल हो जाते हैं किसी एग्जाम में तो कहा जाता है अरे आप तो पहले प्रयास में हार मार गए, दूसरे में मान गए, जबकि एक वो महमूद गजनवी था जिसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। मोटिवेशन के लिए अच्छी बात है। तो सत्रह बार आक्रमण किया ऐसा इतिहासकार इलियट इरविन मानते हैं। इसके सत्रह के सत्रह आक्रमण आपको याद नहीं रखने हैं। तो कौन से आक्रमण याद रखने हैं? वो महत्वपूर्ण कुछ चार पांच आक्रमण याद रखेंगे। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, क्यों भारत पर आक्रमण किया था? तो विदेशी जो आक्रमण करते थे उसके पहले मूल कारण था भारत की धन संपत्ति को लूटना। भारत हमेशा से संपन्न देश रहा। दूसरा कारण जो रहा वो ये रहा कि वो अपना नाम करना चाहते थे। और तीसरा कारण जो रहा ये मध्यकालीन में आक्रमण करने का, तो ये अपने इस्लाम धर्म का प्रसार करना चाहते थे। तो पहला उद्देश्य है भारत की संपदा को लूटना और दूसरा उद्देश्य हो जाता है इस्लाम को बढ़ावा देना। पहला आक्रमण होता है एक हजार ईस्वी में, जब इसने काबुल के हिंदू शाही शासकों को पराजित किया। उसके बाद दूसरा युद्ध जिसे पेशावर का युद्ध कहते हैं, ये एक हज़ार एक ईस्वी में हुआ था। उस समय पंजाब, जो भारत का पंजाब और पाकिस्तान दोनों पंजाब को कंबाइन करके वहां पर शासक हुआ करता था जयपाल, तो जयपाल को पराजित किया था और जयपाल ने स्वयं को अग्नि को समर्पित कर दिया था। एक हज़ार नौ में एक और महत्वपूर्ण आक्रमण है जिसे वैहिंद के युद्ध के नाम से जानते हैं। तो जयपाल का पुत्र आनंदपाल को उसने पराजित किया था। आनंदपाल ने कोशिश की थी कि संघ बनाकर, समूह बनाकर इसे रोका जाए, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण हो जाता है। ये जो संघ था तो उस समय यानी कि मध्यकाल में राजपूतों का पहला सैनिक संगठन था इस विदेशी आक्रमण को रोकने के लिए। एक हज़ार पच्चीस से एक हज़ार छब्बीस के बीच में सोमनाथ के जो मंदिर थे उस मंदिर को लूटा और उस पूरे मंदिर को नष्ट कर दिया था। उसका अंतिम जो आक्रमण माना जाता है सत्रहवां, वो जाट राजाओं के विद्रोह को कुचलने के लिए एक हज़ार सत्ताईस में हुआ था। तो ये जो स्लाइड है ये महमूद गजनवी के आक्रमण के संबंध में संपूर्ण जानकारी दे देती है। नेक्स्ट अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं।
अब हम आएंगे तराइन के युद्ध पर। तराइन के जो युद्ध हैं तो वो टोटल दो युद्ध हैं। तराइन है कहाँ पर? तो ये हरियाणा में आता है, पानीपत के पास में आता है। पहला युद्ध जो हुआ था 1191 ईस्वी में हुआ। इसमें पृथ्वीराज चौहान ने जो अपना इनका योग्य सेनापति होता था स्कंद, उसकी सहायता से मोहम्मद गोरी को पराजित किया। ये दोनों युद्ध मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में ही लड़े गए। तो पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान विनर के रूप में सामने आता है। अब पृथ्वीराज चौहान जो है अजमेर और दिल्ली का उस समय शासक होता था, इसे राय पिथौरा भी कहते हैं। और ये मोहम्मद गोरी जो था ये अफगानिस्तान के एक पहाड़ी राजवंश गोर से संबंधित था। दूसरा युद्ध होता है 1192 ईस्वी में, और यहाँ पर फिर एक बात सभी को पढ़ा दी जाती है कि इसमें जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। जयचंद के बारे में गहड़वाल वंश का ये शासक था। आगे जब हम हिस्ट्री को कंटिन्यू करते जाएंगे तो डिटेल में बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा जयचंद को याद करें कि क्यों पृथ्वीराज चौहान का यह शत्रु बना था। तो जयचंद ने अपनी लड़की का स्वयंवर आयोजित किया था, उसमें पृथ्वीराज चौहान को आमंत्रित नहीं किया। इस कारण से पृथ्वीराज चौहान जो है वो रुष्ट हो जाते हैं और उसकी लड़की का अपहरण कर लेते हैं। तो जयचंद इसलिए उनका दुश्मन हो जाता है। पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार किया गया इस युद्ध के परिणाम स्वरूप और उन्हें मृत्युदंड दिया गया। लेकिन एक फिल्म में ये दिखाया जाता है कि पृथ्वीराज चौहान जो हैं वो शब्द भेदी बाण लगाते थे। शब्द भेदी यानी आवाज पर निशाना लगा देना। अगर रामायण आपने देखी हो, रामचरितमानस आपने पढ़ी हो, तो जो राम के पिता थे राजा दशरथ, उनके पास भी ये शब्द भेदी बाण लगाने का हुनर था और इस शब्द भेदी बाण की वजह से श्रवण कुमार की हत्या हो गई थी। तो श्रवण कुमार जब पानी लेने गए थे रात्रि के समय, ये वहाँ शिकार करते हैं, पानी की हलचल सुनकर इन्होंने समझा कि कोई जानवर है, अपना तीर छोड़ दिया जो श्रवण कुमार के लगा। श्रवण कुमार से फिर इन्होंने क्षमा मांगी तो उन्होंने बताया कि मैं अपने बूढ़े माँ बाप के लिए पानी लेने आया था, उन्हें पानी तो पिला दो। तो राजा दशरथ एक घड़े में पानी भर के फिर उनके माता पिता के पास लेकर जाते हैं, लेकिन उनके माता पिता पहचान लेते हैं अपने पुत्र के स्थान पर इन्हें देखकर। तो श्रवण कुमार के पिता ने राजा दशरथ को श्राप दिया था कि तुम्हारी मृत्यु भी पुत्र के मोह में यानी पुत्र की पीड़ा में होगी। और इस कारण से राजा दशरथ जब उनका अंतिम समय था तो राम से नहीं मिल पाए थे। खैर आगे बढ़ते हैं। तो ये जो पृथ्वीराज चौहान जो शब्दभेदी बाण लगा सकते थे, निशाना लगा सकते थे, तो मोहम्मद गोरी को ये पता चला। तो मोहम्मद गोरी ने इनकी कला का प्रदर्शन देखने की इच्छा जाहिर की।
इसके लिए एक मंच तैयार किया गया। मोहम्मद गोरी बैठ जाता है ऊंचाई पर और उसके सामने कई सारे लोहे के कवच भी लगा दिए जाते हैं। और यहाँ पर काव्य पाठ किया था चंद्रवरदाई ने। चंद्रवरदाई यहाँ पर इशारा देता है अपने काव्य पाठ करते हुए कि चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। और मोहम्मद गोरी इस पर दाद देते हैं, वहीं पर पृथ्वीराज चौहान तीर छोड़ देते हैं, लेकिन जो सुरक्षा कवच लगाए गए थे इस वजह से मोहम्मद गोरी बच जाते हैं। तो ये तराइन के दो युद्ध हो जाते हैं। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण युद्ध है जो मोहम्मद गोरी से ही संबंधित है, 1194 ईस्वी में लड़ा गया, जिसे हम चंदावर का युद्ध कहते हैं। और यहाँ पर इसने जयचंद को भी पराजित कर दिया था। इस पराजय के साथ ही ये जो तुर्क थे इनकी सत्ता बनारस तक आ जाती है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है जो हमें याद रखना है। कोई डाउट है तो जरूर पूछें। अगला युद्ध आता है पानीपत। पानीपत के टोटल तीन युद्ध हैं। पानीपत के तीनों युद्ध महत्वपूर्ण हैं। पहला युद्ध जो हुआ 1526 में हुआ, इसकी डेट भी याद कर लेना, तो वो डेट है 21 अप्रैल 1526। किस किस के बीच में हुआ? यहाँ पर इब्राहिम लोदी और दूसरी तरफ आता है बाबर। इब्राहिम लोदी जो है ये दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक और बाबर जो है ये माने जाते हैं कि मुगल राजवंश की यहाँ पर स्थापना करते हैं। इब्राहिम लोदी जब दिल्ली सल्तनत का शासक था तो इसके अत्याचारों से अत्यधिक लोग परेशान थे, इसके मंत्री भी परेशान थे, इसके दरबार के अन्य लोग भी परेशान थे। तब उन्होंने आमंत्रण दिया था बाबर को कि बाबर भारत पर आक्रमण करे। कहा जाता है कि बाबर को आक्रमण करने के लिए राणा सांगा ने भी इनविटेशन भेजा था। इतिहासकार लिखते हैं किताबों में कि राणा सांगा ये कहते थे कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में युद्ध हो जाएगा, बाबर तो लूट करके वापस चला जाएगा, लेकिन बाबर वापस नहीं गया। बाबर भारत पर आक्रमण करने क्यों आता है? क्योंकि ये काबुल जो है वो उस स्थान पर रहते थे जहाँ पर बंजर भूमि थी, क्लाइमेट फेवरेबल नहीं था, गरीबी थी, इसलिए मजबूर होकर के ये भारत की धन संपत्ति के लिए भारत में आक्रमण करते हैं। बाबर के माता-पिता का नाम भी थोड़ा याद कर लेना, तो इनके पिता का नाम जो था वो तैमूर लंग वंश के उमर फारूक माने जाते हैं, मिर्जा उमर फारूक। और इनकी जो माँ थी वो चंगेज खां वंश की मंगोल हैं, कुतलुग निगार खाना। ठीक है, बाबर जब भारत में युद्ध करता है तो काबुल से आया था, ये पॉइंट तो याद रख ही लोगे। रिजल्ट ये मिला कि इब्राहिम जो लोदी है वो पराजित हो जाता है, बाबर की विजयी हो जाती है। और इसको आमंत्रण करने के लिए पंजाब का गवर्नर जो था, जो इब्राहिम लोदी का शत्रु था, दौलत खां लोदी, उसने आक्रमण दिया था।
बाबर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी यानी उनकी जो आत्मकथा है तुर्की भाषा में जो लिखी है, जिसका नाम है तुजुक ए बाबरी, उसमें ये कहते हैं कि राणा सांगा ने भी भारत आने का इनविटेशन इनको भेजा था। तो पहला युद्ध, ये सारे पॉइंट महत्वपूर्ण हैं इनके माता पिता के नाम से लेकर के इस युद्ध की डेट तक। दूसरा पानीपत का युद्ध होता है 1556 में, 1556 में 5 नवंबर को यह युद्ध लड़ा गया। इस युद्ध में एक तरफ अकबर और दूसरी तरफ यहाँ पर कौन है, तो हेमू। अकबर की ओर से इस युद्ध में मुख्य भूमिका जो निभाई थी वो बैरम खां की रही थी। हेमू कौन था? तो हेमू जो है इसे राजा की उपाधि दी गई थी। यूसुफ आदिल शाह का प्रधानमंत्री था, नमक बेचा करता था रेवाड़ी के बाजार में और अपनी योग्यता के बल पर ये इतना बड़ा शासक बना। 24 युद्ध लड़े और उसमें अधिकांश में इसकी विजय हुई। एक या दो युद्ध में कहीं पराजय का उल्लेख किया जाता है। इस युद्ध का जो परिणाम है वो अकबर की तरफ सौभाग्यवश और हेमू के हार दुर्भाग्यवश। इसमें हेमू विजयी की ओर बढ़ रहा था, लेकिन अचानक से एक कोई तीर हेमू की आंख में जाकर लग जाता है, तो उसकी आंख से खून निकलने लगता है। तो उसकी सेना जो है वो ये समझने लगती है कि हमारा शासक तो मारा गया और वो भगदड़ मच जाती है। इस अवसर का फायदा उठा लेता है बैरम खां। अकबर ने बैरम खां से कहा था कि हमारी पराजय निश्चित है, अब हमें चलना चाहिए, लेकिन बैरम खां ने कहा कि नहीं, रोको, इंतजार करो। तो एक प्रकार से ये स्थिति यहाँ पर पानीपत के दूसरे युद्ध में बनती है। नेक्स्ट, अगले युद्ध की ओर चलते हैं। तीसरा पानीपत का युद्ध है जो 1761 में हुआ था। डेट इसकी याद कर लेंगे, 14 जनवरी 1761 को। यह युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच लड़ा जाता है। अहमद शाह अब्दाली ये आक्रमणकारी था। अब इस युद्ध के जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं वो सब यहाँ पर मेंशन किए गए हैं कि जैसे मराठों की ओर से सेनापति कौन था, इसमें दो सेनापति काम करते हैं, एक जो बनाया गया और एक जो युद्ध के मैदान में सेनापति की भूमिका निभा रहा था। तो वास्तविक सेनापति यहाँ पर थे सदाशिव राव, जबकि विश्वेश्वर राव या विश्वास राव को सेनापति नियुक्त किया गया था। इस युद्ध में मराठों की पराजय हुई। इस युद्ध में ये पता चल गया था कि भारत पर कौन शासन नहीं करेगा, लेकिन इस बात का निर्णय नहीं हुआ कि भारत पर कौन शासन करेगा। यानी अहमद शाह अब्दाली आक्रमण करके, लूटपाट करके वापस चला गया था। तो ये जो कोटेशन है, पूछा जाता है कि ये किस युद्ध से संबंधित है कि भारत पर कौन शासन नहीं करेगा, ठीक है, ये जो कोटेशन यहाँ पर लिखा है तो इसी से, इसमें ही एक और कोटेशन है, एक कथन है जो पूछा जा सकता है, हमारे दो रत्न नष्ट हो गए, सैकड़ों मन सोना गल गया, हजारों मन चांदी बर्बाद हो गई। यह कथन इसी युद्ध से संबंधित था। कैसे, तो इसको समझ लो। हमारे दो रत्न नष्ट हो गए, इसका मतलब हो जाता है कि इनके दोनों सेनापति सदाशिव राव और विश्वेश्वर राव, उनकी मृत्यु हो गई। सैकड़ों मन सोना गल गया, इसका मतलब है अन्य जो प्रमुख सेनापति थे, जो प्रमुख योद्धा थे, उनकी भी मौत हो गई। मराठा परिवार से कोई भी परिवार ऐसा नहीं रहा जिसने अपने यहाँ से किसी एक व्यक्ति की, एक ना एक व्यक्ति को ना खोया हो। तो हजारों मन चांदी बर्बाद हो गई। तो ये पानीपत का तीसरा युद्ध जो कि 1761 में हुआ। ठीक, अगले महत्वपूर्ण युद्ध की ओर चलते हैं जिसका नाम है खानवा का युद्ध। 1527 में लड़ा जाता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण युद्ध है, पूछे जाने की पूरी संभावना है। देखें यह युद्ध कब हुआ, 16 मार्च 1527 को हुआ था। 16 मार्च, ठीक है, 16 मार्च, ये तो मेरे डेट ऑफ बर्थ है, वेरी गुड। हाँ, 1527 में मेरा जन्म नहीं हुआ था, नहीं तो मैं कई सदियों का इंसान हो जाऊंगा। अब ये खानवा है कहाँ पर, तो फतेहपुर सीकरी से लगभग 10 मील दूर है। फतेहपुर सीकरी कहाँ पर है, तो आगरा से। फतेहपुर सीकरी का संबंध अकबर से ज्यादा रहा है। युद्ध किस किस के बीच में हुआ, तो यहाँ पर बाबर और दूसरी तरफ है राणा सांगा, यानी बाबर का सबसे शक्तिशाली जो शत्रु था राणा सांगा के बीच में युद्ध हुआ। राणा सांगा की सहायता किसने की थी, इब्राहिम लोदी के भाई महमूद लोदी ने। अब ये महमूद लोदी कौन है? महमूद लोदी कौन है, तो महमूद लोदी इब्राहिम लोदी का भाई है। इब्राहिम लोदी जो कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था, पानीपत के पहले युद्ध में बाबर से इसकी पराजय हुई थी। फिर एक लोदी और सुना था आपने, एक लोदी पंजाब का गवर्नर था दौलत खां लोदी, वो इनका शत्रु था, है ना, इब्राहिम लोदी का। तो ये सब जो नाम एक जैसे हो जाते हैं, आपको इनको बड़े अच्छे से याद कर लेना चाहिए, ठीक है। इस युद्ध में बाबर पराजित होने लगता है, हार के नजदीक पहुंच जाता है, लेकिन बाबर ने इस युद्ध का परिणाम अपने फेवर में कर लिया। कैसे हुआ ये चमत्कार? बाबर ने देखा कि हमारी सेना पराजित होती जा रही है, तो उसने अपनी पूरी सेना की युद्ध रात्रि के समय मीटिंग बुलाई। <coughs> मीटिंग बुलाने के बाद उसने कहा कि ये कोई युद्ध सामान्य युद्ध नहीं है, ये धर्म की रक्षा के लिए लड़ा जाने वाला युद्ध है। यानी इस युद्ध में जिहाद का नारा दिया गया। आज टेररिस्ट भी जिहाद का नारा देते हैं, कश्मीर में जो हम देखते हैं वो। तो एक तो जिहाद का नारा दिया गया कि धर्म की रक्षा के लिए लड़ा जाने वाला युद्ध है, मर गए तो जन्नत मिलेगी। जितने सैनिकों के शराब पीने की आदतें थी उन सबके प्याले तोड़वा दिए, और यानी व्यसन बुरी आदतों से दूर करवा दिया। तो एक उनकी आर्मी में नए जोश का संचार हुआ और उस कारण से राणा सांगा की इस युद्ध में पराजय हुई और उनकी मृत्यु हो गई। तो ये महत्वपूर्ण युद्ध हो जाता है, खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में हुआ। नेक्स्ट अगले युद्ध पर चलते हैं। ये दोनों युद्ध भी महत्वपूर्ण हैं, चौसा और विलग्राम का युद्ध। कन्नौज के युद्ध के नाम से भी ये पूछे जाते हैं। उसके पहले एक और युद्ध है बाबर से संबंधित है, घाघरा का युद्ध 1529 में हुआ था। ये सरयू नदी के किनारे पर है। तो बाबर ने यहाँ पर महमूद लोदी को पराजित किया था, जिस महमूद लोदी ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सहायता की थी। और ये चौसा और विलग्राम के जो युद्ध हैं ये दोनों किससे संबंधित हैं? तो ये हुमायूं से संबंधित हैं और शेरशाह सूरी से संबंधित हैं। पंद्रह सौ उनतालीस, फिफ्टीन थर्टी नाइन और फिफ्टीन फोर्टी एडी में ये युद्ध लड़े गए। दोनों युद्ध का परिणाम एक जैसा रहा, हुमायूं की पराजय हुई और शेरशाह जो है इसकी विजय हुई। ठीक है, अब इसी युद्ध में, इन्हीं युद्ध से संबंधित एक पॉइंट और याद रखना है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि बताओ मध्यकालीन भारतीय इतिहास में किस शासक ने चमड़े के सिक्के चलवाए? मध्यकालीन भारतीय इतिहास में किस शासक ने चमड़े के सिक्के चलवाए? तो वो चमड़े के सिक्के चलवाने वाले शासक का संबंध यहीं पर आपको देखने को मिल जाता है। पंद्रह सौ उनतालीस में और 40 में दोनों में पराजय हुई। अब हुमायूं पराजित होने के बाद भागता है अपनी जान बचा करके, तो रास्ते में एक नदी मिलती है। नदी के बारे में कहा जाता है कर्णावती नदी थी। तो कर्णावती नदी में यह घोड़े के साथ ही उसको पार करने की कोशिश करता है। नदी का बहाव तेज है तो यह बहने लगता है, डूबने लगता है। तो उस समय इसकी जान बचाई एक नाविक ने। उस नाविक ने इसकी जान बचाई। बदले में हुमायूं ने उसे एक दिन की बादशाहत का वचन दे दिया कि हम तुम्हें एक दिन का नायक बना देंगे। जब हुमायूं को फिर से शासक बनने का अवसर प्राप्त होता है तब उन्होंने अपने इस वचन को निभाया और उस नाविक को, उस मल्लाह को, कई जगह भिस्ती लिखा रहता है, उसे एक दिन का शासक बनाया। उस एक दिन की बादशाहत में उसने चमड़े के सिक्के चलवाए। नाम था उसका निजामुद्दीन सक्का।
तो निजामुद्दीन सक्का ने चमड़े के सिक्के चलवाए। हुमायूं शेरशाह सूरी से पराजित हुआ 1540 में, फिर वह अपनी जान बचाते हुए उसे भारत से जाना पड़ा और 15 साल तक उसे बाहर रहना पड़ा। 15 साल के बाद आता है यानी 1555 में, तब दोबारा दूसरी अवधि में शासक बनता है। छह महीने मुश्किल से शासन रहा और <clears throat> अपने द्वारा बनाई गई लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर करके उसकी मौत हो जाती है। तब किस इतिहासकार ने कहा कि वह एक ऐसा अभागा शासक था जिस जो जीवन भर गिरते पड़ते जिया और उसकी मौत भी गिरते पड़ते हुई। कोई बताना चाहेगा कि यह कथन किस इतिहासकार का है? अगले युद्ध पर चलते हैं। अगले युद्ध का नाम है तालीकोटा का युद्ध, जो कि 1565 में लड़ा जाएगा। ये महत्वपूर्ण हो जाता है। ये युद्ध 1565 जनवरी 23 को, ये तुंगभद्रा नदी जो है उसके दक्षिणी किनारे पर तालीकोटा नामक स्थान पर लड़ा गया। इसका दूसरा नाम महत्वपूर्ण है, वह नाम है राक्षसी तंगड़ी। इसे राक्षसी तंगड़ी के युद्ध के नाम से भी जानते हैं, इसे बन्नी हट्टी के नाम से भी जानते हैं। सौरभ पांडे लेनपुल ने कहा, करेक्ट, बन्नी हट्टी के नाम से भी इसे जाना जाता है। अब इस युद्ध में विजयनगर का शासक था राम राजा या राजा राम। दूसरी तरफ विजयनगर का जो अपोजिशन था यानी शत्रु जो शासन था, राज्य था बहमनी, तो बहमनी शासकों के संघ ने मिल करके हुसैन निजाम शाह के नेतृत्व में इसे पराजित किया था। ये क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है कि यह अब भारत का अंतिम हिंदू शासक था। इसके बाद पूरे देश में मुस्लिम सत्ता फैल जाती है। तो ये तालीकोटा का युद्ध इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे बढ़ने से पहले थोड़ी सी जानकारी शेयर कर देते हैं। 2022 के लिए जो 427 पद अभी निकले हैं, 427, जिनके लिए एग्जाम डेट डिसाइड की गई है 21 मई को MPPSC इसका एग्जाम लेगा। 427 से इसके 500 होने की संभावना है। ये पूरा पीटी का टारगेटेड बैच जो है वो स्टार्ट हुआ है। यह शाम को तीन बजे से शुरू होता है, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा लक्ष्य है 120 दिन में इसको कवर कराना, पूरा सिलेबस। इसके यूनिट वाइज टेस्ट भी रहेंगे, पूरे के पूरे जितने अपडेटेड नोट्स हैं वो आपको दिए जाएंगे। इसके लिए मिनिमम फीस रखी गई है और इसमें ये जो लेक्चर है यूनिट नंबर टू हिस्ट्री वाला, ये आप कहीं भी बैठ करके देख सकते हो। बाकी की क्लासेस के लिए आपको जो ऐप है वो डाउनलोड करना पड़ेगा और इसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर जो ईमेल आईडी है उसके द्वारा, व्हाट्सएप के द्वारा, टेलीग्राम के द्वारा, फेसबुक पेज, किसी भी माध्यम से आप संपर्क करके जो भी आपकी क्वेरी है वो आप ले सकते हो। बारह सौ से ज़्यादा यहाँ पर लाइव क्लासेस के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले युद्ध की ओर, हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध जो है 1576 में लड़ा जाता है।
ये जो युद्ध है ये किस किस के बीच में हुआ था? तो यह युद्ध अकबर और मेवाड़ का शासक होता था महाराणा प्रताप, उनके बीच में लड़ा गया 18 जून को हल्दी घाटी के युद्ध। इसमें महाराणा प्रताप की पराजय हुई थी। अकबर की अकबर की ओर से मुख्य भूमिका यहाँ पर मान सिंह ने निभाई थी। क्योंकि अकबर जब शासक बना है तो उसने क्या किया है, राजपूतों के साथ मित्रता की है, राजपूतों की शक्ति को पहचानते हुए उनका उपयोग भी उसने किया है। ये हम आगे के लेक्चरों में देखेंगे। नेक्स्ट, अब आते हैं उत्तराधिकार के युद्ध पर। उत्तराधिकार के युद्ध जो हैं इनका संबंध है औरंगजेब से। औरंगजेब और उसके भाइयों के बीच में ये युद्ध लड़े गए। किस बात को लेकर के लड़े गए कि जब शाहजहां की अवस्था खराब हो जाती है तो कौन उनका उत्तराधिकारी बनेगा, उसको लेकर के ये युद्ध लड़े गए थे। तो वो जो युद्ध हैं थोड़ा सा उनको डिटेल में कराएंगे अगले लेक्चर में, नेक्स्ट क्लास में। ये क्लास कल शाम को चार बजे फिर स्टार्ट होगी। तो यदि आपका कोई डाउट है तो आप अभी पूछ लें, कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं, शेयर लाइक सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। Thank you so much and good luck.